तो फ्रेंड्स, dipika की डिलीवरी को यहाँ पे पूरे पाँच दिन पूरा हो गया है। जैसे कि आप सबको पता है कि dipika का बेबी प्री मेच्योर है, टाइम से पहले हो गया है, इसीलिए dipika और बेबी दोनों हॉस्पिटल में हैं। लेकिन इस टाइम पे सोहेब पूरी तरह से dipika का ध्यान रख रहे हैं और साथ में पूरी Ibrahim family भी dipika के साथ है। लेकिन इस वीडियो बनाने का मकसद ये है कि अभी तक saba की तरफ से कोई भी वीडियो सामने नहीं आया है। हालांकि हमको पता है कि saba भी इस वक्त हॉस्पिटल में ही होगी। अभी तक हमको जितने भी अपडेट्स आए हैं सिर्फ सोहेब की तरफ से आए हैं, और तो और बेबी होने के बाद का जो फर्स्ट पोस्ट था वो भी सोहेब ने ही किया था। वैसे saba और dipika के बीच में कैसा रिलेशन है वो हम सबको पता है। ये दोनों एक दूसरे को ननंद भाभी कम बल्कि बहनों से भी ज़्यादा बढ़ के प्यार करती हैं। वैसे इन दोनों को लेके काफ़ी सारे लोग हैं जो नेगेटिव बातें भी करते हैं। तो चलते हैं इन दोनों के जो हनीमून है saba और सनी का। हमको पता है कि ये दोनों कश्मीर गए थे हनीमून के लिए, लेकिन हनीमून के बीच में भी इनके काफ़ी सारे वीडियोज़ आए, कभी कुछ खाते हुए तो कभी कुछ पीते हुए। उसके बाद जो है हमने सडनली देखा इनका वीडियो जो मुंबई का था, जहाँ पर saba सनी हनीमून से वापस आ चुके थे, और ये वीडियो बिल्कुल dipika के डिलीवरी के नेक्स्ट डे था। और इस वीडियो में saba ने दिखाया कि उन्होंने कश्मीर से क्या-क्या लाया क्या नहीं। और उस वक्त सोहेब का जो बर्थडे भी था तो प्री बर्थडे का जो सेलिब्रेशन का तैयारी भी चल रही थी। और तो और हमको इस वीडियो में dipika और सोहेब भी नज़र आए। जी हाँ, इस वक्त dipika का डिलीवरी हुआ नहीं था, वो घर में थी, इसीलिए dipika हमको नज़र आई। बोलने की बात यह है कि ये जो सारे शूटिंग थे इन्होंने पहले ही कर लिया था, इसीलिए ये वीडियो उन्होंने अपलोड कर दिया। लेकिन saba, आप अगर चाहती थी तो दो घंटे बाद आप dipika के डिलीवरी को लेके भी एक वीडियो बना सकती थी, पर आपने नहीं बनाया। saba, आप यहाँ पे सिर्फ dipika की ननंद या तो फिर dipika की फ्रेंड नहीं हैं, आप खुद भी एक ब्लॉगर हैं, आप खुद भी एक यूट्यूबर हैं। हम जानते हैं कि इस टाइम पे आपकी पूरी फैमिली जो है वो सोहेब dipika के साथ है। इस मुश्किल घड़ी में आप सब लोग उनका साथ दे रहे हैं, क्योंकि बच्चे और माँ दोनों हॉस्पिटल हैं, तो आप लोग बिजी होंगे, आप लोग अभी बच्चे का ध्यान रख रहे होंगे, dipika का ध्यान रख रहे होंगे, घर का भी काम होगा, लेकिन दो घंटा तो इंसान निकाल ही सकता है ना। वैसे आप भूल रहे हैं कि आपकी फ़ैन फॉलोइंग कितनी है, थ्री मिलियन सब्सक्राइबर हैं आपके, वो सब लोग वेट कर रहे हैं आपके वीडियो का। सबको पता है बेबी हुआ है, लेकिन लोग आपके मुंह से जानना चाहते हैं कि dipika कैसी है। आप मत भूलिए कि सिर्फ फैंस नहीं बल्कि आपके हेटर्स भी हैं बहुत सारे, और इन हेटर्स का काम है हेट फैलाना और नेगेटिव फैलाना। सिर्फ आप पे नहीं बल्कि आपके पूरी फैमिली के ऊपर ये लोग नेगेटिव कमेंट्स करते हैं, नेगेटिव बातें करते हैं। बस हम ये चाहते हैं कि आप सिर्फ दो मिनट का एक वीडियो लाएं जिसमें आप बच्चे का और dipika के हेल्थ के ऊपर एक वीडियो बनाएं। बस इतना ही कहूँगी। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें।